कि अब्धियास कैसा चल रहा आपका कि अब तो आपका जो कि अब तो आपको जो स्लेवर सेना काफी हद तक कवर हो गया है ना मैक्सिमम आप आप फ्लो में होंगे उद्धा कुशन निकल रहे होंगे अब आपको एक टेस्स की डिमांड है कि अब कोगे सर हर क्लास में आप यही बात बोल रहों अब वो टाइम नहीं है कि हम स्लेवर्स के विचे जादा भागें अब आप अब हम टेस्स की तरफ जाए तो ज़्याद़ पैर है क्यांकि क्योंकि एक स्थे सीरी आपको पता यह के डिया पर तयार ही बचिवी है तो आपको नंबर वन टेस्स लेनी चाहिए जो बाइस में तो इस तरिक्के से कुछ आपको चलना जाहिए देखिए इन टैसेस को दो भाग में बाट आगे टैली है एसस प्रिमिस टैस सीरीज जिसके टोटल नंबरों टाच अबिस दियें गए मेरे पस एटी फाइव अंडड़ जी नहीं से रेफोर सब सिस्टी फाइव हंडड़ गिये और प्लस पॉइंट क्या मिल रहा है दो चीज और मिल रहे हैं और सी सब्सक्राइब को मिल सकता मतलब मि लिए क्या जैसे मैंने भी बात किकी दो टैस सीरीज अविलेबल हैं दूसरे टैस सीरीज आपकी यही है कि हरियाना जीके टैस सीरीज जिसके दस से पंद्रा कोशन मिनिमम आ रहे हैं मिनिमम अगर मैं बात करूं जो रेंज है मेरे पास 10 to 15 कोशन पर पेपर इतना तो आई रहा है इन प्रिदेंस क्लियर है तो क्या मिल रहा आपको 500 मिल रहे हैं सेरे फोर सेरे 400 में जिसका निक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया आगए साफ साफ प्लीज उसे अवेल कीजिए इस वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब् अब मिक्स कोशजन हीं प्रिक्टिस कर रहे यह मेरा सेटनमाट हूरा है प्रहले में भी काफी अच्छ और है मिक्स कोशन q क Hier एक तरह से आपकी मिनी टेस्स मिनी टेस्ट हो सकता आपकी लिए इसको अगर आप मीनी टेस्ट एरे लेके चलो ना कर n yeah हँते ज्याद़ा स्वें लिए कि कौशण आपको नया लगा इस में सald मेफितात नया लगा आपको यह चीज़े समझने बहुत important है और यहीं से आपका कुछ एक नया concept समझ आएगा आपको नई चीज़े समझ आएगे clear तो मिस्कोशन प्रैक्टिस आपका एक minute test की दर लेके चलेंगे चलिए पहला question क्या कहा रहा है if the product of 4864 multiply 9p2 is divided by 12 the value of piece बहुत अच्छा कोशन है बहुत शानदार कोशन कैसे करेंगे यह basically आपका number system से कोशन है यह basically आपका है number system से कोशन देरे से इसको solve करें कैसे करेंगे कि देखिए सबसे पहले तो आपको यह पता हूं अच्छा कि क्या बोलती है देखो अच्छे से थोड़ा सा इसको correlate करूंगा कि छे के divisibility rule क्या बोलती थी इसके factor बनाओ दो दूसरे factor बनेगा इसका 3 बतलब यह कौन से factor है ऐसे दो बारा के factor बड़े सारे होंगे दो और छे भी होगा है ना तीन और चार भी होगा यह बारा एक भी होगा ऐसे करके बारा को चोड़े दो एक को प्राइम फेक्टर है है कि ऐसे factor कि जिन में एक गुना दो एक गुना थीन तो दो और तीन इन में सिर्फ एक ही चीज़ कौन है वह है फेक्टराइजेशन में एक इसी तरी कैसे जब बारा का डिविजीबिल्टे दूर बना रहा हो तो ऐसे फेक्टर ढूंडो यह चार गुना थीन बोल सकता हूं इसको भी आप एक गुना चार लिखोगे इसको भी एक गुना थीन दिखोगे आप तो यह चीज़ आपको समझ भी आनी चाहिए अच्छे से कि सर ने क्या बताया क्लियर अब देखो ज़रा क्या दिया है पूर एट सिक्स फॉर मल्टिप्लाइग नाइन पी टू ठीक है इस इसका मतलब मेरे पास कोई एक ऐसा नंबर चाहिए मुझे जो 12 से डिविजिबल हो देखो इसको अगर मैं 12 से डिविजिबल हो रहा हूं तो यह हो रहा है तो इसका मतलब यह वाला जो नंबर है ना यह तीन से आकर डिवाइड हो गया तो मेरा पीके वेल्यों ने कल गी और पुज दिविजिबुल रूल क्या करता है कि सम अब दैट्स अपों टीन्हीं कि अगर किसी नंबर मिगा डिजिट टा स्व तीन से डिविजिबल हो रहा है तो वह आपके पास डिविजिबल्टी है इसका मतलब 9 प्लस P प्लस 2 मेरा 3 से डिवाइड होना चाहिए क्लियर मिनिमूम मैक्सिमूम को छोड़ो सिर्फ एक की वेलू पॉसी बोलो सकती है यहाँ पे ठीक है अगर मैं करूँ 9 यह कितना हो 11 प्लस P डिवाइड बाई 3 अगर P को मैं 1 पूट कर दूँ अगर मैक्सिमूम मीनिमूम उच्छा जब आप जाए वरना जो पहली वेल्यू आपको दिख रहे है वही आपका सीधा साधा अंसर होगा प्लीज लाइक शेर सब्स्राइब करना मत भूले चैनल आजब लाइज दा वीडियो चलिए चलती से नोट कीजिए कोशन नेक्स पर चलेंगे चलिए नेक्स कोशन सूपर इंपोर्टन है बहुत जादे इंपोर्टन कोशन आने वाले टाइम के लिए मदब आने वाले आपके प्रिलिम्स के लिए on dividing 2272 as well as 857 by 3 digit number n we get the same remainder the sum of digit of n is कैसे करेंगे how will you do this question this is very smart question मैंने मानना भी कोई n1 number वो क्या है मेरे पस 2272 मेरे पस फिर n2 number दी है क्या दिया 875 वो किसी तीन डीजिट नंबर n से डिवीजिबल है और दिवाइडिंगे 2272 and as well as 850 875 by 3 digit number मतलब किसी नंबर n से डिवाइडि करेंगे we get the same remainder the sum of the digits of n is कुछ है नहीं करना आपने देखो मैंने मानना कि इस केस में आर रिमाइंडर है सेम रिमाइंडर आ रहे है सेम रिमाइंडर आ रहे है कोई तीन डिजिट का नंबर है तो आपने क्या करना है इनको दुनों को मैनस करो देखो क्या आएगा 2272 माइनस और इसको किसे डिवाइड करना है मुझे इन डिजिट नंबर किसी न से ऐसा होना चीए तो यह कितना होगा देखो ध्यान से देखेगा 2272 माइनस और माइनस 875 प्लस र डिवाइड डिवाइड बाइन अब एन की वैलू यहां से कैसे पता चलेगी देखे जरा देखो यह कितना होगा 2275 माइनस 875 माइनस ते डिवाइड बाइन मैंने आपका थोड़ा सा काम असान कर दिया मैंने क्या किया मैंने 22 को पचेतर बना दिया बहतर को क्या किया मैंने 22 को प्चेतर बना दिया बहतर को प्चेतर बनाने से क्या हुआ यहां पर 75 यहां भी 75 कितना आगे डबल जिरो आ गया अच्छा 22 माइनस 8 is 14 14 100 माइनस 3 कितना आगया है तो यह कितना आगया 1397 डिवाइड अब 1397 नमबर है जो 9 से डिवाइड रोना चीए और 3 डिजिटल को कि नमबर अगर मैं इसके फेक्टर में नौ क्या बनेंगे देखो 11 गुना 127, 1270, 127, 7931, clear तो यह कितना आगया मेरे पास अगर बिसिकली 1397 को दूं यह किसे डिविजिबल है क्या रहे है इंटो 127 तो वो 3 डिजिटल अमबर कौन सा आगया एक्टर 27 यानि 1 प्लस 2 प्लस 7 साथ दोनों है 10 तो अंसर इस ऑप्शन नमबर D, clear तिमबल माइनस कीजिए और आपका अंसर आजएगा प्लीज ट्राइए करें इसकूशन को अगया है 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 चलिए लेट इस पूड़ाउं तो नेक्स कूश्शन चलिए स्पीड टाइम एंड डिस्टन्स का बहुत शांदार कुश्शन रेलेटिव स्पीड का इसमें बहुत सारी चीज पूछी है बहुत सारी चीज एक गीवन है clear क्या क्या कूश्शन आथी फिस नोटिस बाया पुलिसमेन फ्रॉम डिस्टन्स ओप 200 मिटर की बही किसी पुलिस से मतलब चेज करना शुरू किया कि दथी फैंड पुलिसमें रन एक स्पीड ऑफ 10 किलोमेटर एंड 11 किलोमेटर परावर मतलब जो चोर भाग रहा है डेफिनेटली कभी उपर नेचे भी दिया होना ध्यान से देखो अगर पुलिस को पकड़ना तो चोर से जाधा स्पीड चीए तो थीफ की स्पीड कमोनेचे दस और पुलिस की जात होनेचे गया रहा clear what is the distance between them after 6 minutes 6 minutes की बात कितना distance होगा यह बताना आपने सबसे पहली बात यह दिया मुझे मैंने मनाई यह और यह भी है यहां पर हमारे पुलिसमेन है और यहां पर हमारे थीफ हैं कितने का distance है बिटविस में 200 मीटर का clear the thief start running and the policeman chases है speed of the policeman कितनी है 11 km per hour speed of the if कितनी है 10 km per hour मुझे मेटर दिया है और 6 मिनिट की बात पूछी है तो इसका मतलब police ऐसे थीफ ऐसे direction कौन सी होगी same तो यहां पर क्या relative velocity कौन साप्टा है का yes यहां पर we will talk about relative velocity तो relative velocity क्या होगी speed of the police minus of speed of the thief यानि कितना होगा 11 minus 10 1 km per hour यानि 60 मिनिट में कितना 1000 मीटर ठीक है तो एक मिनिट में कितना होगा 1000 by 60 और 6 मिनिट में कितना होगा 10 100 मिटर इसका मतलब 6 मिनिट और 100 मिटर क्रॉस कर लिया होगा तो कितना बचेगा option number is 100 मिटर clear जल्दी से नोट कर देजिए next question में बढ़ने वालों में फट्टाफट इस question को देख लो फट्टाफट सुपर question था तो मैं 10-15 सेकंड दे रहा हूँ आपको आराम से इसे देखिए पर देखिए फाल से नोट आदि जिद्ट जिसे करिए प्लीजिए से नोट चलिए, let us move down to the next question, that was a very beautiful question, इसमें पसे relative velocity को कर आपने द्यान से देखा होता ना, तो अंसर हो जाता आपका, चलिए, बहुत अच्छा question है, बट मुझे थोड़ा साना confidence दो, बताओ ये question, कोन से topic से आपका, क्या question दिए, अधी, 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 आवर वोस 35 km, and was the total distance travel in 12 hours, बताओ भई, what was the total distance traveled in 12 hours, तो 12 गंटे में कितना distance travel होगा, बताओ, तो एक एपी का कुश्चन नहीं, अधी, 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 प्रोकेशन, येस, सम उफेपी का कुश्चन नहीं, बत करमा कैसे है, basically, देखो, the speed of the car increased by 2 km per hour, बतलब पह पहले 35 किया उसने पहले hour में, hour 1 में, फिर किया 37 आने किसमे, hour 2 में, फिर किया 49 hour 3 में, इस तरह करते करते, hour 12 में कितना किया होगा, ये बताना है, मुझे, last, इसका सम बताना है, मुझे total distance, पहले में 35, 70, 99, या तो बीस सब को add कर लो, या तो इन सब को add कर लो, दूसर तरिक क्या होता है यह क्या होता है और आपको थोड़ा से बना पाएंगे जल्दी से नोट कीजिए और बताइए मुझे क्या आंसर है अब यहां पर एक क्या है अगर आप नहीं पता तो कमेट सेक्चन में लिखेंगे मैं सारी चीज़े आपको डिफाइन करते हैं तो यह होता है मेरे पास फर्स्टम और यह होता है मेरे पास टोटल लंबूर ओफ टॉटल लंबूर ओफ और मेरे पास डी होता है कॉमाल डिफ्रेंस तो यह कितना होता है बारा बट्टे दो एक इतना है मेरे पास थर्टी फाइव प्लस बारा माइनस एक इंटो ओफ दो यह हमें बेसिकली फाइंड आउट करना तो यह कितना होता है देखो थे 6 इंटो ओफ 70 प्लस 11 उना दो 22 तो यह कितना होता है 92 इंटो ओफ 6 तो यह कितना होता है जहान 540 प्लस बारा 5 552 किलोमेटर ऑप्शान नमर्स इस दा राइट अंस शर्शाद यह कोशन पहले भी हमने किजना किसी एक्सेस में किया होगा बट इस तरह कोशन बड़े इंपोर्टेंट तब मैंने दुबार आपको करवा दिया मिक्स कोशन प्रेक्टिस में आपके क्लियर दलती से नोट कीजिए चले जिए नेक्स कोशन को उपर चलिए अनदर गुड़ कोशन स्पीड टाम डिसनस है एक्चुली ना यह कोशन लेकर आने का एक सिरब में एक डिस्टाई को वह था मोटो यहां पर बहुत अच्छा कॉंसेप्ट आपके तूट्रेंस ए अनडबी स्टाइमें इन ट्रेंट अपे इन डिरेक्शन फ्रॉम टूबट्स पी और क्यों मतलब है एक साथ टुगैदर आपके चल सकते हूं अब यह लिखे देता हूं इसको यह उला टुगैदर वाला एक साथ नीए एक साथ एक अग अगर इसको नहीं पांदा मतलब तो लिखले उसको एक साथ. टू पॉइंट्स P and Q and arrived at their destination 16 and 9 hours. Okay. Respectively after their meeting each other. देखो. अब इस question का concept कैसे पकड़ना है? इस question में क्या दिया होगा? Time Taken to reach destination after meeting. कि मिलने के बाद इनको कितना समय लगा? इनकी destination पैं जाने पे. डागराम की जरूर थिने में बना देता हूँ. प्रिके है? हें बच्चों क्रिफोसन नहों. एक ट्रेण यहां से आ रही है किसी पॉइंट पर यह मिले ठीक है मैं यहां कहते हो किसी पॉइंट पर उसके बाद इसको लगे 16 आवर्स और इसको यहां से यहां लगे 9 hours, ठीक है, at first speed does the second train be travel in the first train travels at 120 km per hour, बेखो का सिंपल दा होम ला क्या है, speed of A upon speed of B is equal to under root of time of B upon time of A, बस यह आपने छूटेशी चीज़ याद रखने था, exceptional question है basically, ठीक है, यह थोड़ा out of the box question है, ना इसमें relative velocity का ज़्यादा कुंसे अफ्ट लग रहा है, इसमें आपको दो time दिये हुए, एक speed दिये हुए, ठीक है, तो यहां से आपने देखना है, तो आपको speed of A कितने दिये हुए है, 120 upon speed of B, under root of time of B कितना है मेरे पस, 9 by 16 याने कितना, 3 बटे 4, 3, 40, 4, 16 याने कितना, 160 km per hour, अच्छा, एक बात सुनो, मेरी बात, अगर last का, अगर जैसे none of this की जिगा, मैं कुछ और देदू, आपको, suppose करो, मैं देदू, आपको, 110 km पर आवा, तब देखे, answer कैसे लगा होगी, देखो, suppose करो, यह किसी point पर मिले है न, दूसरे वाली train कम time ले रही है, तो definitely उसकी speed जाद होगी, पैले वाली train, जादर time ले उसकी speed काम होगी, तो definitely जो भी मेरा answer होगा होगा, तो कई बार अगर, examiner आप से खेलना चाहिना, तो उसको, बड़ी game दिखाओगे, भीया, हम तो यह तयारी कर क्या है, ठीक्लियर, तो please थोड़ा सा ध्यान रखे में, आप्शन से भी कैसे लेना है, आपको मैंने बता दिया, चलिए, let us move down to the next question, चलिए, note कीजिए, इसको, यह important है, VVI लिख लो, इसको, चलिए, mensuration से question है, आपका, I think 2D का है, yes, the slant height of a red circular conis 10 meter and height is 8 meter, find the area of the curved surface, अब सबसे पहली बात, area of the curved surface, curved surface area का formula क्या होता है, बताए मुझे, अगर बिसे लिए बात करूं, curved surface area का formula क्या होता है, पाय यारा, curved surface area of, उट क्या होता है मेरे पाई, आरल, ठीक है, मतलब बेसिक लिए आर चीए होगा, चलिए, बेसिक लिए अगर मैं देखूं, कावट सर्फेस एरिया है, यह कौन हो गया, ठीक है, जैसे आपकी बड़े वाली cap होती है, यह आपके बस 90 degree बनता है, हमेशे extended home याद रखिएगा, ठीक है, चलिए, यह मेरे पास R है, यह मेरे पास H है, और यह मेरे पास L है, अगर थोड़ा बहुत आपको पाई थाकुरस टिपलेट का knowledge हो, तो आप जहां से देख पाएंगे, कि आपके पास क्या होगा, H square, plus R square, is equal to H square, H square plus R square is equal to L square, तो H कितना है मेरे पास, plus R square, तो R square कितना होगा मेरे पास, 100, माइचा 64, तो R कितना रूट of 36, यानि 6, clear, अगर यह आपके 6 होगया, तो बस यह आपके पास दिया है, 10, और यह 8, तो आपके सियाद रखो, 6, 8, और 10 ही आपके पास है, पाई थाकुरस टिपलेट होता है, जैसे 3, 4, 5 होता है, इसका अब दो-दो से मल्टिपलेट करते जाओगे, तो आपके next पाई थाकुरस टिपलेट निकलते जाएंगे, clear, तो क्या दिया है, R square, तो पाई, पाई में दिया है, देखो सारा कच, तो आपको कुछ करना ही नहीं, R कितना आपके पास, 6, L कितना 10, तो कितना आगया अबर, C is the right one, clear, तो प्लीज, लाइक, शेर, सब्स्राइब करना मद भूले चैनल असवेल असवेल असदा वीडियो, कांटली कीजिए सुचर, होफ़ली clear होगा ये कॉश्चिन, let us move down to the next कॉश्चिन, नोट कर लिजिए फटापटी सकूँ, चलिए, ये decimal fraction का कॉश्चिन है, चलिए, अब आपको इसकी P upon Q form निकालने, आपको क्या दिया, देखो, basically, reoccurring decimals कॉँन से हैं, जैसे मैं लिखूँ, P is equal to 0.125, 125, और ये ऐसा-ऐसा चलता जा रहे है, ठीक है, और basically इसे मैं presentation कैसे करता हूँ, 0.125 बार, clear, आपने कुछ निकालने, एक ही question बता रहा हूँ, उसमें काफी कुछ आपका clear हो जाएगा, इसको 10 से multiply करो, 10 P is equal to कितना आगया, 1.25 और आगे 125 बार, ठीक है, तिर अगे 10 से multiply करो, और एक बाद ध्यान रखे, अगे left में कर रहा हूँ, तो right में भी करी रहा हूँ, ठीक है, ये कितना हो गया, 100 पी ये कितना हो गया, 1.25 बार, ठीक है students, फिर 10 से कर दो, अब आपको बताऊंगा भी मैं क्यों मैं कैसा कर रहा हूँ अभी, ये कितना हो, 125.125 बार, देखे, initially मेरे पास किसकी value given है, तो ये कितना हो गया मेरे पास, 1000 पी माइनस of पी बराबर कितना हो गया मेरे पास, 125.125 बार, माइनस तो 0.125 बार, clear, तो ये कितना हो गया, कितना, 125 बार, 125 बार, ये मेरे बिल्कुल, सही अंसर, option number B, मैं कोई formula formula रटवार आपको, कि डियर, रियकरिंग या decimals का कोई formula आपको बता दू मैं, clear, मैंने simple approach बताए, इस approach से आपने सारे question करना है, जो भी आ जाए, clear, जल्दी से note कीजिए, let us move down to the next question, the sum of 4 times a fraction and 6 times reciprocal is 11, what is the fraction, क्या fraction होगी, अब आप लोग इसमें गिलतिया करोगी मुझे पताए, आप लोग x y मान लोगे, मैंने वानने, let the fraction be, let the fraction, fraction मैंने k माल लिया, k माल लो, p माल लो, जो मानना माल लो, मतलब sum of 4 times fraction, मतलब इसका 4 times plus, 6 times its reciprocal, 6 upon k, वो किसे बराबर है, 11 की बराबर है, बस, इतनी सी बात थी, और इसको आप मुझे solve करना है, clear, तो यह कितना आगा देखों, अगर मैं लोगो कितना आएगा, 4k plus 6 upon k is equal to 11, यानि 4k square plus 6 is equal to 11, के और मैं क्या लिख सकते हैं, 4k square minus 11k plus 6 is equal to 0, clear, तो 644, 4k square minus 8k minus 3k plus 6 is equal to 0, तो अगर मैं 4k यहां पर common लेता हूँ, कितना आएगा, k minus 2, अगर माइनस 3 common लेता हूँ, कितना आएगा, k minus 2 is equal to 0, तो यहां से क्या लिखूँगा मैं, 4k minus 3 and k minus 2 is equal to 0, तो बेटा यहां से क्या आएगा, 4k minus 3 is equal to 0, 4k is equal to 3, k is equal to 3 by, तो साब साब दिख रहे हैं, यह तो मैं निगलेक्ट कर दूँ, क्यों कि fraction में है ही नहीं, तो option number a is the right answer, clear, तो चोटा सा question fraction से भी वहने करवाया, मेरी कोशिश ही रह रही है, मेरी कोशिश ही है कि हर तरांगा कुछ ना कुछ आपको है, हर lecture में एक नई चीज़ कवर करूँ, जैसे, इस lecture में हमने decimal fraction देखा, और एक हमने normal fraction वाला question देखा, clear, तो अगर वो 125 by 999 वाला question आपने अच्छे से समझे लिया ना, तो आप कोई भी कर चेकता हूँ, मैं बता देता हूँ आपको, मैं दूबारा क्योंकि देखो, यहां पे क्या था, शुरू में मेरा 125 बार था, तो जब तक मेरा point के बाद 125 बार नहीं आ जाता, तो मुझे करना बढ़ेगा, अब 1234, 1234 ऐसे आएगा, तो यह क्या आएगा, फिर 10,000 पी इसे लिए 123.4, 1234 बार, clear, तो इस तरीके से 4 का 5 का बट, इतना आएगा निगर इतना आप समझे लोगे, तो more than sufficient होगा student साब के लिए clear, एटे में फिर मैं आपको बता दू, कि अगर आप HCS prelims देने वाले हैं, जो की बहुत जल्दियार आपका, तो प्लीज एक अच्छी test series हैं, अभी वन्यों आइस test series दिर्व जाएए, एक तालेस प्लस selection से 2021 में, और 27 से जाधा selection से 2022 में clear, तो HCS prelims test series आपके total number of 26 test हैं, सिरफ 6500 रुपे के ना के 8500 की, जिसमें 4 आपके GS के test हैं और 4 आपके CSET के test हैं clear, और अगर आप हर्याना जिगे की tension ले रहे हैं, तो कोई जुरूर तो नहीं है, दस से पंदरा question आपके आई रहे हैं, प्रिलियम से minimum, 500 questions हैं सिरफ 400 रुपीज में, इसका लिंक भी description box में दिया गए, प्लीज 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 इसा अवेल कीजिए, और like, share, subscribe करना मत भूले channel, ऐस वेल आज दा वीडियो, थैंक्यू students and all the best for exam, thank you.